अगर आपके दाड़ी के बाल जड़ रहे हैं और आप उनको रोकना चाहते हो और जो बाल आपके जड़ चुके हैं उनको उगाना चाहते हो तो उसके लिए आपको कौन सर क्रीटमेंट करना चाहिए आज मैं आपको इस वीटियो में बताने वाला हूँ तो आपको यह वीडियो पूरा जरूर देखना चाहिए आजैसे, आपने तक मेरे यूटूब चैनल को सुश्क्राइब नहीं किया है तो अभी मेरे यूटूब चैनल को सुश्क्राइब जरूर कर ले तो आप मैंसे ऐसे बोश्चे लोग हैं जो मेरे पास बहुत सारी कमेंट्स करते हैं उसमें से मैं एक कमेंट लेके आता हूं जो कि सभी की प्रॉब्लम होती है फिर उसको उपर मैं सॉलूसन बताता हूं कि आपको यह प्रॉब्लम के लिए यह सॉलूसन करना चाहिए पहले हम में इसके बारे में कोई श्यूंसन बताई यह बहुत जोड़ को आजाए देखो अगर आपकी कम एज में प्रोब्लम हो रहे तноп के लिए Это स्थ बालिबात हो सकती है और अगर की लिगे में हो रही है 40 साल सूपर वाई लोगों को उनके लिए तो फिर वो एज उनकी हो चुकी है फिर उसकी उपर आपको कुछ नहीं करना साहिए लेकिन कम एज में अगर दाड़ी के बाल जड़ा है तो आपको मिनी अक्षिल फाइवालों को करना है यह एक ऐसा treatment होता ह Straw बालों को उगाने के लिए ही वना होता है जाहिए आपके बाल जड़ा है और उनको रोगना भी चाहते हो और आप उनको उगाना भी चाहते हो तो आपको मिनी सी बीक पनिक आप यूज कर सकते ना चाहिए कैन को पू करने करने की तरीका होता है इसको आपको हपते में तो रहा में 돼 ये थोड़ा सा आपको बैट के सर्कुलिशन को बढ़ाता है और ये कापी ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत जल्दी से ये काम करता है आप हर रोज काम करोकर तो आपको नुक्सान हो सकता है हफ्ते में दो देन इसका यूज करें इसकी चारपाश ड्रोप आप लिप साइज पर राइड शाहिड में लगा के आपकी ब्यट की मसाज करें तोड़ी सी आपको जलन सी मैसोस हो सकती है क्योंकि ये फेस का ब्लेट का सर्कुलिशन बहाता है जो आपकी इसके ब्लेड है वह कापी अच्छा करता है पतला करता है जिससे कि आपके जाड़ी बाल होते हैं और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी आपके दाड़ी ने आ रही तब भी आप इसका यूज कर सकते हैं लेकिन इसके लिए कंडिशन होती है कि अगर आप इसका यूज जब तक करोगे जब तक आपकी दाड़ी अच्छी रहेगी और काली गणी मोड़ी रहेगी जैसी आप इस में दो देन इसको यूज किया अगर ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है तो फिर आपके हैरफॉल भी कंड्रोल हो जाएंगे और जहां पर आपके बाल जर्चों के बापनाय बाल भी आजाएंगे तो आप इसको मैने में एक बाल लगाना इस्टार्ट करें और अगर आपको ऐ हैरफॉल हो रहा है कम एज में तो आप सदर्क हो जाए और टीटमेंट्स करना चालू करते अपनी डाइट पर ध्यान दे कि आप क्या ऐसी चीज खा रहा हो जो कि आपको नुकसान कर रहा है अगर आप कम एज में गंजे हो जाओगे तो आपकी पूरी लाइफ कहीं ने कहीं हैरफॉल ना हो तो उसके लिए आप यह मिन्योक्षल यूज़ कर सकते हैं तो आप अगर कमेंट करना चाहते हैं आपकी अगर कोई प्रॉब्लम है जो कि आप फेस कर रहो और उसके लिए आप सोलूसन चाहते हो तो मैं उसको पर एक प्रॉपर वीडियो बना सकता हो तो कमेंट का इंतजार करूंगा आई यह भी वीडियो आपको अच्छा लाओ इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेर करें और मेरे यूटूब चैनल को सिस्क्राइब करना ना भूले थैंकि पोस्चिंग माँ वीडियो श्यूर्हें